आज के वीडियो में एक ऐसे पौधे के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ जो हर घर में मौजूद है और इसे आसानी से छोटे कंटेनर में आप लगा सकते हैं, लेकिन खाली पेट इसको खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। और ये पौधा है कड़ी पत्ते का। आयुर्वेद का भी कहना है कि अगर आप पाचन तंत्र के फ़ंक्शन को और ज़्यादा इम्प्रूव करना चाहते हैं तो खाली पेट रोज़ाना करी पत्ते का सेवन कर सकते हैं। इसका सेवन करने से पाचन से जुड़ी, यानी आपकी पेट से संबंधित जो सारी दिक्कतें हैं वो दूर हो जाती हैं। जैसे गैस, एसिडिटी और पेट फूलना जैसी समस्याओं को इसका सेवन करके दूर किया जा सकता है। आप खाना बनाते समय इसका प्रयोग करने के साथ साथ तीन से चार पत्तों को रोज़ाना चबा सकते हैं। कढ़ी पत्ते के पौधे से तो हम सब वाकिफ़ हैं। साउथ इंडियन जो भी डिशेस बनती हैं, उसमें कढ़ी पत्ते का तड़का ज़रूर लगाया जाता है। लेकिन इसके औषधीय गुणों को देखते हुए आजकल पूरे भारत में इसको खाने और अपने घर में लगाने की सलाह दी जा रही है। कढ़ी पत्ते को कैसे ग्रो करना है और किस तरीके से इसकी केयर कर सकते हैं, आज के वीडियो में मैं ये भी बताऊँगी। पहले मैं इसके फ़ायदे बताना शुरू करती हूँ कि कढ़ी पत्ते को किस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहली तो चीज़ होती है पाचन में सुधार, यानी आपके डाइजेशन सिस्टम को ठीक करता है। दूसरी चीज़ है हेयर फॉल की प्रॉब्लम जिसे हो रही है, यानी कि बरसातों में अक्सर बाल झड़ने लगते हैं, बाल गिरने लगते हैं, बाल कम होने लगते हैं। तो अगर आप भी बाल झड़ने की समस्या से परेशान हैं तो आपको बालों को पोषण प्रदान करना होगा। यह पोषण आप खाने के रूप में भी दे सकते हैं और हेयर केयर प्रोडक्ट्स के रूप में भी दे सकते हैं। करी पत्ता में भी ऐसे काफ़ी सारे पौष्टिक तत्व होते हैं जो आपके बालों के लिए लाभदायक माने जाते हैं, इसलिए आप इनका सेवन करने से बाल झड़ने की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। इसके सेवन के बहुत सारे तरीके हैं। आप चाहें तो इसे, इसके पत्तों को पीसकर बालों में लगा सकते हैं। आप चाहें तो इसके पत्तों को नारियल के तेल में डाल दीजिए और फिर उस तेल से आप बालों को अच्छे से मसाज कीजिए और फिर शैम्पू कर लीजिए। इससे बाल घने और सुंदर बनते हैं। और एक चीज़ और मैंने पर्सनली अनुभव किया है कि इससे बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते हैं और बालों का टेक्सचर भी बहुत ही अच्छा होता जाता है। तीसरा जो फ़ायदा है वह है वज़न कम करने में ये बहुत ही सहायक है। करी पत्ता का सेवन करने से आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ता है और इससे आपके शरीर में एनर्जी आती है, जिस कारण आप ज़्यादा कैलोरी बर्न कर पाने में लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अगर रोज़ाना आपकी डाइट को कंट्रोल करने के साथ साथ आप खाना खाने से पहले कुछ पत्ते कड़ी पत्ते के चबा करके उसका सेवन करते हैं तो इससे वज़न कम होने में आपको मदद मिलती है। यानी कि कढ़ी पत्ते के जो ये पत्ते होते हैं, इन्हें आप सुबह सुबह खाली पेट भी चबा सकते हैं, खाना खाने के पहले भी चबा सकते हैं। अगला जो इसका मुख्य उपयोग है, वह है मॉर्निंग सिकनेस को कम करता है। अगर आपको सुबह उठने के बाद जी घबराना, उल्टी आना या कई लोगों को फीवरिश हो जाती है सुबह सुबह या सुबह वीकनेस होने लगती है तो ऐसे ही कई मॉर्निंग सिकनेस के लक्षण को ये ठीक करता है। तो करी पत्ते का सेवन करने से इन लक्षणों को कम किया जा सकता है। इन्हें आप ट्रैवलिंग करते समय भी साथ में लेकर घूम सकते हैं। और सबसे अच्छी बात है, जैसे मैंने अभी इसे तोड़ा, इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी भीनी भीनी खुशबू आपके हाथ में फैलती है या ये पौधा जहाँ भी लगा होता है, वहाँ एक अच्छी सी खुशबू बनी रहती है। अगला जो इसका मुख्य यूज़ है, वह है ओरल हाइजीन बनाकर रखता है ये। अगर आप ओरल हाइजीन को ढंग से मेंटेन नहीं कर, करके रखते हैं तो इससे आपके दांतों और मसूड़ों से जुड़ी काफ़ी सारी परेशानियों को झेलना पड़ता है, देखने को मिलता है। जब आप करी पत्ता चबाते हैं तो इससे दांतों के बैक्टीरिया दूर होने में मदद मिलती है। यह पत्ते एक तरह से आप कह सकते हैं डिसइनफेक्टेड का काम कर सकते हैं और अधिकतर टूथपेस्ट में भी इसका उपयोग किया जा सकता है। यानी कि ये आपके बालों के लिए, पाचन तंत्र के लिए और माउथ फ्रेशनर की तरह भी काम करते हैं। अब आपको ये जानना ज़रूरी है कि करी पत्ते में ऐसा क्या होता है जिस वजह से ये हमारे सेहत के लिए इतना फ़ायदेमंद है। करी पत्ते में calcium, phosphorus, iron, vitamin C, vitamin A आदि जैसे कई पोषक तत्व मौजूद होते हैं, जिनका सेवन करने से सेहत को कई सारे फ़ायदे होते हैं। कई फ़ायदे हमें मालूम हैं, कई फ़ायदे जो नहीं भी मालूम हैं वो करी पत्ता से हमें प्राप्त हो जाता है। अगर आप अपनी वेट लॉस जर्नी में हैं तो खाली पेट करी पत्ता खाइए, जैसा मैंने आपको बताया। यदि कई लोगों को अक्सर पेट में दर्द रहती है, दर्द की शिकायत रहती है, तो इसको खाने से पेट दर्द में भी सहायता मिलती है और खाली पेट करी पत्ते का सेवन करने से ना सिर्फ आँखों की रोशनी में सुधार आ जाता है, बल्कि इससे इसके अंदर जो विटामिन ए पाया जाता है वो आँखों को तंदुरुस्त बनाने के लिए बेहद उपयोगी होता है। यदि किसी व्यक्ति को लीवर की समस्या है तो लीवर की समस्या दूर करने में भी खाली पेट करी पत्ते का सेवन बेहद उपयोगी है। यह न केवल सिरोसिस के जोखिम को कम करने में मदद करता है, बल्कि लीवर की कार्य क्षमता में भी सुधार करता है। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि इसे घर में किस तरह लगाएँगे और किस तरीके से इसकी केयर करेंगे। देखिए, कड़ी पत्ते के पौधे को पौधे के लेंथ के अकॉर्डिंग लगाइए, ज़मीन में भी लगा सकते हैं। आप पाँच से आठ इंच के बीच का कंटेनर ले सकते हैं और इसे जो आप खाद देंगे पंद्रह दिनों पे नाइट्रोजन युक्त खाद दीजिए, यानी कि या तो गोबर की खाद दे दीजिए या वर्मी कंपोस्ट दीजिए। अभी बरसात में आप ओपन में रख सकते हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रहे कि गमले की मिट्टी लगातार गीली ना हो, अदरवाइज़ ये पौधा बहुत जल्दी पत्तियाँ अपनी गिराने लगता है। पर्याप्त धूप चाहिए पौधे को, यानी कि सुबह से शाम तक के सनलाइट में रखिए, पंद्रह दिनों पे फर्टिलाइज़ कीजिए और पानी तभी दीजिए जब पौधे की मिट्टी सूख जाए। गिल्ली मिट्टी में ना फर्टिलाइज़र देना है ना पानी देना है। इससे रिलेटेड कई सारे वीडियोस मेरे एवरग्रीन वाले चैनल पर हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, यदि आप चाहें और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए उस पर जा कर के देख सकते हैं। कड़ी पत्ते को आप एक बार जब लगा लेते हैं तो ये धीरे धीरे इसकी स्टेम मोटी होती जाती है। यदि आप ज़मीन में लगा रहे हैं तो यही खाद पानी का उपयोग करना है, लेकिन खाद की जो क्वांटिटी है वो आपको बढ़ानी पड़ेगी। इसको आप चाहें तो बरसातों में ऊपर से आधे इंच ट्रिम कर सकते हैं। मेरा पौधा छोटा है इसलिए मैं ट्रिम नहीं कर रही। बरसातों में आप ट्रिम और प्रून कर सकते हैं, जिससे पौधे में अनेकों ब्रांचेस निकल पाएंगे। देखिए, मैं कंटेनर साइज़ दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि छः से आठ इंच के बीच का कंटेनर सही है यदि आपने टेरेस पर रखा है या बालकनी में रखा है। जब पौधे की लेंथ बढ़ेगी तो आप गमले के साइज़ को बढ़ा सकते हैं। इसको, ये जो पत्तियां आपको दिख रही हैं ये फ्रेश ही तोड़ेंगे तो इसकी खुशबू ज़्यादा आती है। धन्यवाद।